जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथि त्रिशला के साथ। कैसे हैं आप लोग? भाई, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे पौधे, औषधियाँ, वनस्पति हमें प्रकृति ने उपहार स्वरूप दिए हैं। ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में हमें पता ही नहीं है। जब लक्ष्मण मूर्छित हुए थे तब हनुमान जी को संजीवनी लेने के लिए भेजा गया था और संजीवनी एक ऐसी जड़ी बूटी बताई गई थी जिससे मृत इंसान भी जीवित हो जाता है। सिर्फ अज्ञानता, सही गुरु, सही ज्ञान ना होने के कारण हम जान ही नहीं पाते कि हम जिन पेड़ पौधों को, जिन छोटे छोटे पेड़ पौधों को जंगली या अपने पैरों से ये समझकर कुचल कर चले जाते हैं कि ये ये तो यूं ही उग गया। क्यों? क्योंकि वो मार्केट में महंगे महंगे दामों पर नहीं बिका करते। क्यों? क्योंकि आपको उसके बारे में परिचय किसी ने ढंग से नहीं कराया होता। न जाने कितनी लड़कियां एक बहुत ज़बरदस्त प्रॉब्लम से ग्रस्त रहती हैं और वो है उनका गोरापन। मुझे लगता है इंडिया में सबसे ज़्यादा अगर कुछ बिका होगा ना भाई, तो वो फेयर एंड लवली बिका होगा। केवल इसीलिए कि गोरा होने के लिए उस क्रीम की बिक्री सबसे अत्यधिक हुई है हमारे यहाँ पे। हमारे यहाँ का वातावरण ऐसा है कि हम गोरे पैदा नहीं होते, हम गेहुए होते हैं या हम थोड़े से डार्क कलर में होते हैं, पर फिर भी हम ये चाहते हैं कि हमारा रंग गोरा हो जाए। बालों की समस्या से हर कोई ग्रस्त रहता है। घर बैठे हम बहुत ज़्यादा केमिकल्स यूज़ ना करके, बहुत ज़्यादा हम कॉस्मेटिक यूज़ ना करके नेचुरल तरीके से कैसे सुंदरता बढ़ा सकते हैं, अंत तक बने रहना। बहुत राज की चीज़ें बताने वाली हूँ आज। आपकी हाई डिमांड पर ये टॉपिक आज आपके लिए लेकर आई हूँ, लेकिन उससे पहले आपको एक विशेष पौधे की जानकारी देने जा रही हूँ। बहुत कम लोग जानते हैं कि मैंने अपनी पीएचडी रावण संहिता से की है। रावण केवल एक बुरे या एक क्रूर राजा या एक राक्षस नहीं थे, रावण एक ब्राह्मण थे और उनके अंदर बहुत ज़्यादा ज्ञान भरा हुआ था। शायद यही कारण है कि उनके मृत्यु के समय श्री राम जी ने लक्ष्मण जी से कहा कि जाओ और जाकर रावण से कुछ अच्छे ज्ञान की बातें सीख कर आओ। उन्हें अपने गुरु के प्रकार प्रणाम करके उनसे अपने जीवन को सफल बनाने के गुण लेकर आओ।
मार्केट में असली रावण संहिता तो उपलब्ध होती ही नहीं है, पर जो सच में रावण संहिता पढ़ सकते हैं या जिन्होंने पढ़ी है वो ये बहुत अच्छे से जानते हैं कि रावण ने औषधियों के ऊपर एक अलग ही रिसर्च की थी। बहुत कम लोग ये जानते होंगे कि श्रीलंका में रावण के महल के अंदर एक बहुत विशेष कक्ष था जिसके अंदर वो आए दिन अपने परीक्षण करते थे, रिसर्च करते थे चीज़ों पे, और इसी रिसर्च में उन्होंने बहुत सारी चीज़ों का निर्माण किया था। उन्होंने नक्षत्रों के ऊपर काम किया, उन्होंने ग्रहों के ऊपर काम किया और उनसे निजात पाने के बहुत सारे उपाय निकाले। तंत्र, मंत्र और अपनी सात्विक पूजा के आधार पर रावण ने अपने जीवन में बहुत सारे बदलाव खुद के लिए भी किए और औरों के लिए भी किए। किसी इंसान की बुराइयां देखने से अच्छा है हम उसकी अच्छाइयां देखें। अगर किसी के अंदर कोई दो सद्गुण है तो वो हम ले लें, बुरा जो है उसे अपने ज्ञान के आधार पर, अपनी आत्मज्ञान के आधार पर हम छोड़ दें। और हर इंसान के अंदर कुछ अच्छा कुछ बुरा दोनों मिश्रित होता है, इसीलिए किसी इंसान में अगर अच्छे गुण मिलते हैं ना तो उसे ले लिया कीजिए, आपके बहुत काम आते हैं। एनीवेज, मैं आपको ये बता रही हूँ आज कि आप एक पौधे के बारे में जानते हैं, परिचित है, अक्सर आपकी आंखों के सामने आ जाता है, लेकिन आप उसके विशेष गुण नहीं जानते। तो चलिए, आपकी एस्ट्रोलॉजर वास्तुशास्त्री जो चेहरा भी पढ़ती है, आवाज़ भी पढ़ती है और हाथों की लकीरें भी पढ़ती है, वो आज आपको बताने जा रही है एक ऐसा चमत्कारी पौधा जो आपके जीवन को 9 से 9 में बदल देगा। ये क्या है? 9 से 9 में बदल देगा मतलब सुबह 9 बजे से लेके रात के 9 बजे के बीच में अगर आप कर लेते हैं इस पौधे के साथ ये चमत्कारी उपाय, तो आपके जीवन में निश्चित सफलता आपको मिलेगी ही मिलेगी। परेशानी का रंग क्या है, रूप क्या है, मैं नहीं जानती। आप किस चीज़ से ग्रस्त हैं मुझे नहीं पता। love प्रॉब्लम, मनी प्रॉब्लम, किसी ने कुछ कर दिया, नौकरी में दिक्कत, कोई आपको बहुत परेशान कर रहा है, कोर्ट कचहरी चल रही है, आपको प्रमोशन नहीं मिल रहा है, आप विदेश नहीं जा पा रहे हैं, आप अपने घर के कलहों से दिक्कत में हैं, आपका प्रेम सफल नहीं हो पा रहा है, कोई आपको डिच कर गया है, कोई आपके साथ धोखा कर गया है, कोई आपका पैसा मार गया है, क्या प्रॉब्लम है मुझे नहीं पता, मुझे तो सिर्फ समाधान पता है। तो आज मैं आपको बता रही हूँ ऐसे ही चमत्कारी पौधे के बारे में। आराम से बैठ जाओ और बहुत तसल्ली से सुनो। कभी देखा है आपने नौपची का पौधा?
बहुत छोटे छोटे से फूल निकलते हैं रंग बिरंगे से, उसमें बहुत छोटा होता है, घास जितनी उसकी पत्तियां होती हैं और उतना ही छोटा रहता है, बढ़ता नहीं है। आप गूगल पे सर्च मारेंगे और साथ में आपको फ़ोटो भी हमारे साथ में दिख रही है। आप जब इस पौधे के बारे में रिसर्च करेंगे आपको पता चलेगा ये अद्भुत काम करता है। कॉस्मेटिक कंपनीज इस पौधे से बहुत सारे कॉस्मेटिक का निर्माण करती है। क्या आपको पता है? नहीं तो चलो आपको बहुत सारी रोचक आज चीज़ें मैं बताने वाली हूँ। इस पौधे के अंदर विटामिन डी प्रचुर मात्रा में होता है। ये पौधा आपकी कुंडली में बैठे हुए शुक्र को प्रभावी बनाता है। इस पौधे से आप अपने जीवन में चंद्रमा को गतिमान कर सकते हैं। इस पौधे की बदौलत आप अपने इलेवेंथ हाउस को एक्टिवेट कर सकते हैं। वहाँ पर कोई भी राशि हो, वहाँ पे कोई से भी ग्रह बैठे हों, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप अपने कुंडली में बैठे हुए ग्यारहवें स्थान को, जो कि इच्छा पूर्ति का घर होता है, मनोकामनाओं का घर होता है, मन वांछित पूर्ति का घर होता है, शीघ्र अति शीघ्र आपकी मांगी हुई हर मुराद और आपकी दुआएं कबूल होने का घर होता है, वहां पर यह सीधा इफेक्ट डालता है। नोपची का पौधा, इसे नाइन ओ क्लॉक पौधा भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये नौ बजे बाद ही उगना चालू होता है, इसके फूल खिलने चालू होते हैं। प्रकृति ने कुछ ऐसा ही बनाया है इसे। तो आपका ये उपाय भी नौ बजे से चालू होगा और शाम के नौ बजे तक, यानी कि रात के नौ बजे तक चलेगा। क्या करना है आपको? आपको एक पीले रंग का कपड़ा लेना है, कम से कम एक या सवा मीटर ये कपड़ा होना चाहिए। इस कपड़े के अंदर आप पांच हल्दी की गांठ रखेंगे, पीली सरसों एक मुट्ठी रखेंगे, साथ में आप जायफल रखेंगे और साथ में दो लघु नारियल रखेंगे। अपनी मनोकामना, जो भी आपके मन में आपकी विश है, वो विश बोलकर आप ये सारी चीज़ें खुले कपड़े पे इस नौपची के पौधे के आगे आप रख देंगे। अगर आपके घर में नहीं है और आप लाकर रख रहे हैं नौपची का पौधा, तो ध्यान रखिएगा कम से कम 11 दिन बाद, यानी कि जब तक आप उसको 11 दिन सींच नहीं लेते, 11 दिन आप उसमें पानी नहीं डाल देते, तब तक ये क्रिया मत करिएगा। 11 दिन बाद आप ये क्रिया करिएगा, ठीक है। आप नौपची के पौधे के सामने अपनी सारी चीज़ें पीले कपड़े पे रखकर रख देंगे। उसके बाद आप अपनी मनोवांछित इच्छा मन में बोलकर श्री हरि विष्णु का स्मरण करेंगे। आपकी ये मनोकामना इस 12 घंटे के अंदर श्री हरि विष्णु जी के पास पहुंच जानी चाहिए।
बहुत मामूली सी चीज़ है, लेकिन करके तो देखिए, चमत्कारी उपाय है, मज़ा आ जाएगा आपको। 12 घंटे बाद आपको क्या करना है, आपको वो पोटली उठा लेनी है और उसको अच्छे से कलावे से बांध देना है। तत्पश्चात घर में लाने के बाद, अंदर लाने के बाद आप अपने मंदिर में उसको पूरी रात्रि के लिए छोड़ देंगे। अगले दिन सुबह आप फिर 9 बजे के बाद वो पोटली नौपची के पौधे के नीचे रख देंगे और फिर अपनी मनोकामना बोलने के बाद धूप बत्ती दिखाएंगे और उसे अपने कमरे में या अपनी अलमारी में या अपने लॉकर में या अपने पर्स में सेफ रख देंगे। 21 दिन बाद आप ये सारी सामग्री ले जाकर बहते हुए जल के अंदर प्रवाहित कर दीजिए, किसी चौराहे पे रख दीजिए या किसी पीपल के पेड़ के नीचे रखाइए। करके देखिए, आपकी मुराद ज़रूर पूरी हो जाएगी। ज़्यादा लालची मत बनिएगा, आप एक बार में एक ही विश मांगिएगा। जब आपकी एक विश पूरी हो जाए तब आप अपनी दूसरी विश रख दीजिएगा। चलिए अब हम बात करते हैं कि नौपची के पौधे से हम कैसे शुक्र ग्रह को और प्रसन्न कर सकते हैं, हम कैसे चंद्रमा को बलि कर सकते हैं। जिनका शुक्र और चंद्रमा दोनों खराब हैं, उन्हें पानी के अंदर डालकर नौपची के कुछ फूल शिवजी पर चढ़ाना चाहिए। ऐसा करने से आपका शुक्र भी सही होता है और आपका चंद्रमा भी प्रभावी होता है। आप इस पानी से स्वयं भी स्नान कर सकते हैं, इससे पॉजिटिविटी आती है, इससे आपके अंदर की एनर्जी एक्टिवेट होती है, इससे आपकी सकारात्मक सोच का रास्ता खुल जाता है। ये तो हुई ज्योतिष की बात, ये हुई आपकी मनोकामना सिद्धि की बात। अब बात करते हैं सौंदर्य की। सौंदर्य बढ़ाना है, हमें रंग गोरा करना है, तो क्या करें? नौपची के कुछ पुष्प ले लीजिए, 2 या 3, इससे ज़्यादा नहीं। 2-3 पुष्प लेकर आप उसे पानी में अच्छी से उबाल लीजिए। उबालने के बाद वो जो पुष्प हैं वो थोड़े से और हल्के हो जाएंगे। उनका पेस्ट बना लीजिए, उसे पीस लीजिए अच्छे से। पीसने के बाद उसका पेस्ट बना लीजिए। पेस्ट बना के उसमें से थोड़ा सा शहद डाल दीजिए और उसको अपने चेहरे पे लगाना चालू करिए। वीक में 3 दिन ये कार्य करिए और ये पेस्ट कम से कम 2 से 3 घंटे आपके चेहरे पे लगा रहना चाहिए। रात्रि के समय ये कार्य करिएगा और कोशिश करिएगा कि जब आप ये, जिस दिन भी आप ये काम करें उसके अगले दिन आप धूप में ज़्यादा ना निकलें, या निकले तो थोड़ा सा सनस्क्रीन लगा कर निकलें।
बालों की समस्या, हर कोई बालों से ग्रस्त, बाल रूखे हैं, बेजान हैं, रूसी हो रही है, ना जाने क्या क्या दिक्कतें। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ होता है ना, तो जो नौपची के पौधे की घास होती है, यानी कि उसके जो पत्ते होते हैं, उन्हें अच्छे से उबाल लीजिए। उबालने के बाद आप उस घास का पेस्ट बना लीजिए, उन पत्तों का पेस्ट बना लीजिए और उसके बाद आप आंवले के तेल के साथ मिलाकर उसे अपने सिर में लगाना चालू करिए। बालों में चमक आएगी, बाल मजबूत बनेंगे और साथ ही साथ में आपके बाल झड़ने भी बंद हो जाएंगे। बहुत अच्छी चीज़ें हैं। अगर आप ayurevda में जाएंगे तो आपको इसके और भी बहुत सारे अच्छे उपयोग मिल जाएंगे। आशा करती हूँ मेरी आज की ये जानकारी आपके जीवन को बदलने में बहुत सहायक सिद्ध होगी। चलिए चलती हूँ, फिर आऊँगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका भी जिनसे आप प्यार करते हैं। आपको अच्छा लगे तो आप हमारे चैनल को लाइक, Subscribe और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आप मुझे मेरे इंस्टा और Facebook पेज पर ज्वाइन कर सकते हैं। आप मेरा एक और चैनल है कृष्ण सारथी, उससे आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अलावा भैया मैं कहीं नहीं आती हूँ। जिस चैनल पे आपको मेरे लाइव वीडियोस ना मिले, आप समझ जाइए कि वो मेरे चैनल्स नहीं हैं। मैं जिन चैनल्स पे लाइव आती हूँ केवल वही मेरे चैनल्स हैं। बिल्कुल परेशान मत हुआ करिए, इधर उधर भटका मत करिए। मुझे कोई शौक नहीं है 10, 15, 20 चैनल्स बनाकर उन पर बैठने का। मैं एक ही घर बना लूँ, उसी में अपने परिवार को संयुक्त करके रख लूँ, बस मेरे लिए बहुत है। मैं 10 जगह जाकर 10 तरह के काम नहीं करना चाहती। मैं आपके साथ सिर्फ एक जगह रहना चाहती हूँ और एक जगह ही काम करना चाहती हूँ। खुश रहिए, ठाकुर जी का आशीर्वाद आप पर और आपके परिवार पर हमेशा बना रहे। बस इसी मनोकामना के साथ आज के लिए इजाज़त चाहती हूँ। फिर आऊँगी, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।
सारथी माँ त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी माँ त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी माँ त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट astrologer के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।